नमस्ते गाइस, आज की वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि आप Google Drive पे अनलिमिटेड स्टोरेज कैसे ले सकते हैं। इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बता देता हूं कि Google Drive बेसिकली है क्या। तो Google Drive एक Cloud Storage है, प्लेटफॉर्म है, जो कि हमें Google से प्रोवाइड है और इस Cloud Storage का आप इस्तेमाल करके Google पे कुछ भी अपलोड कर सकते हैं और फिर उसे किसी के साथ भी शेयर कर सकते हैं और अपने डिवाइसेस की डाटा को भी शेयर कर सकते हैं आपस में ऑनलाइन ही। जब कभी आप Google Drive Google पर अकाउंट क्रिएट करते हैं तो आपको Google से फ्री में पंद्रह जी बी स्पेस मिलता है, लेकिन वो पंद्रह जी बी स्पेस हमारे लिए इनफ नहीं होता है। तो इसीलिए आज हम आपके लिए ये वीडियो लेके आए हैं जिससे आपको Google Drive पे अनलिमिटेड स्टोरेज मिलेगी, वो भी बिल्कुल मुफ्त। और मैं आपको एक और चीज़ सजेस्ट करूंगा कि आप ऐसी Google Drive को अपने किसी भी ऑफिशियल जीमेल अकाउंट के अंदर क्रिएट ना करें। तो इसके लिए आप सबसे पहले एक फेक जीमेल अकाउंट क्रिएट कर लें और उस जीमेल अकाउंट के अंदर आपको ये ड्राइव क्रिएट करनी है जो मैं इस वीडियो के अंदर आपके दिखा बनाकर दिखाने वाला हूँ। तो आप आपका ज़्यादा समय ना लेते हुए हम अपनी इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आपको ये लिंक ओपन करना है जो मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा। हम इसे क्रोम ब्राउज़र में ओपन करेंगे और मैं आपको ये सजेस्ट करूँगा कि आप इस लिंक को इनकॉग्निटो मोड के अंदर ओपन करें। ये लिंक ओपन करने के बाद आपको टेन सेकेंड का वेट करना होगा। टेन सेकेंड्स का टाइमर पूरा होने के बाद आपको यहाँ पे पिंक बटन पे क्लिक करना है गेट लिंक पर, और हमारी जो वेबसाइट है वो ओपन हो जाएगी। इसके बाद आपको यहाँ पे वेबसाइट की टर्म्स और कंडीशन को एक्सेप्ट करना होगा, हमने एक्सेप्ट कर ली है। इसके बाद यहाँ पे अपने आपको Shared Drive को नाम देना होगा। इससे पहले मैं आपको ना अपनी ड्राइव दिखा देता हूँ। ये मेरी Google Drive है और अभी इसके अंदर मैंने कुछ भी अपलोड नहीं कर रखा। जैसे आप यहाँ पे देख सकते हैं कि zero point zero K B storage यहाँ पे ऑक्यूपाइड है। मैं आपको कुछ अपलोड करके दिखा देता हूँ यहाँ पे, जिससे आपको पता लगे कि मेरी ये स्टोरेज ऑक्यूपाई कर रही है। तो मैं यहाँ पे दिखा देता हूँ, मैं यहाँ पे एक फ़ोटो अपलोड कर देता हूँ। तो हमारी जो फ़ोटो थी वो अपलोड हो चुकी है और अपलोड होने के बाद आप यहाँ पे देख सकते हैं कि इसने one point seven one point K B यहाँ पे स्टोरेज को ऑक्यूपाई किया है। लेकिन जब हम यहाँ पे, और एक और चीज़ आप यहाँ पे यहाँ पे देख लें कि आपको यहाँ पे जब आप फाइल्स पे क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पे सिर्फ दो ही फोल्डर्स दिखाई देंगे, एक माई ड्राइव और दूसरा कंप्यूटर। लेकिन जब मैं यहाँ पे आपको Shared Drive क्रिएट कर दूंगा तो आपको यहाँ पे तीन फोल्डर्स क्रिएट दिखाई देंगे। तो हम यहाँ पे वापस आ जाते हैं अपनी वेबसाइट पर और यहाँ पे आपको अपनी Shared Drive को नेम देना है। तो मैं यहाँ पे दे देता हूँ टेस्ट ड्राइव नेम और इसके बाद आप यहाँ आपको यहाँ पे अपना ईमेल एड्रेस एंटर करना है।
जिस जीमेल अकाउंट के अंदर आप Shared Drive क्रिएट करना चाहते हैं। मैं आपको यहाँ पे फिर से याद दिला दूँ कि आपको यहाँ पे अपना सिर्फ फेक ईमेल अकाउंट ही यूज़ करना है, आप अपना ऑफिशियल अकाउंट यहाँ पे यूज़ ना करें। यहाँ पे आपको अपना जीमेल एड्रेस एंटर करने के बाद आपको यहाँ पे वेरिफिकेशन करनी होगी I am human पर। इसके बाद हमें यहाँ पे सी प्लेन्स को सिलेक्ट करना है इस इमेजेस के अंदर, तो हम सिलेक्ट करेंगे। आपके लिए कोई और कैप्चा आ सकता है। हमने यहाँ पे अपने सारे सेलेक्ट कर लिए हैं और वेरीफाई पे आप क्लिक कर देंगे तो हमारी वेरिफिकेशन पूरी हो चुकी है। वेरिफिकेशन पूरी होने के बाद आपको यहाँ पे क्रिएट पे क्लिक करना है। हम यहाँ पे क्रिएट पे क्लिक करेंगे और हो सकता है कि आपका ये पहली बार में ना हो, मेरा, क्योंकि आप इस वीडियो के देख सकते हैं कि हमारा एक ही बार में हो चुका है। और अगर आपका किसी भी बाय चांस अगर आपका एक बार में नहीं होता है तो आप इसे दो तीन बार ट्राई करें, लेकिन ये आपका हो जाएगा ज़रूर। तो हमारी यहाँ पे Shared Drive क्रिएट हो चुकी है। तो मैं आप अपने Google ड्राइव पर वापस जाऊँगा और मैं इसे रिफ़्रेश करूँगा और रिफ़्रेश करने के बाद आप यहाँ पे देख सकते हैं कि हमारा यहाँ पे एक और नया फोल्डर क्रिएट हो चुका है Shared Drive के नाम से। और इस Shared Drive के अंदर एक टेस्ट ड्राइव है जो मैंने यहाँ पे नाम दिया था अपने फोल्डर को, वो इसके अंदर अभी फ़िलहाल कुछ भी अपलोड नहीं है। मैं यहाँ पे आपको अपलोड करके दिखा देता हूँ, जिससे आपको पता लग जाएगा कि हमारा जो ये स्पेस में जो अपलोड करूँगा वो कोई भी स्पेस ऑक्यूपाई नहीं कर रहा है। तो मैं यहाँ पे एक फ़ोटो सेलेक्ट करूँगा, इसे अपलोड कर दूँगा और हमारी जो फ़ोटो है वो अपलोड हो चुकी है। इसके बाद मैं आपको दिखा देता हूँ कि यहाँ पे देखिए हमारी स्टोरेज अभी भी उतनी ही ऑक्यूपाइड है, one point seven one seven point one K B. और मैं इसे आपको रिफ़्रेश करके भी दिखा देता हूँ। देखिए हमारी स्टोरेज जो ऑक्यूपाइड थी वो इंक्रीज़ नहीं हो रही है। तो इसी तरह से आप Google ड्राइव पर अनलिमिटेड स्टोरेज हासिल कर सकते हैं। और हमारी इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया। हमारे चैनल को शेयर करना, सब्सक्राइब करना ना भूलें। अगर आपको हमारे इस वीडियो से रिलेटेड कोई भी डाउट है तो आप हमारे हेल्प ग्रुप पर हमें कॉन्टैक्ट कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा।